सफल बने समर्थ बने पावन बने जिवन मीठी मुरली सुनके पाए सुख सखन आज का चिन्तन आज का चिन्तन ओम शांती प्यार का सागर मेरा बाबा मीठा बाबा आज कह रहे हैं अभी तुम टीवेट पर खड़े हो एक तरफ है दुख धाम दूसरी तरफ है शांती धाम और तीसरी तरफ है सुख धाम अब जज करो हमें किधर जाना है तो बाबा केते हैं जज करो कहां जाना है दुख धाम या शांती धाम या सुख धाम नहीं दुख धाम से जाना है शांती धाम और शांती धाम से फिराना है सुख धाम बावा पूछ रहे हम बच्चों को किस निश्ची के आधार पर तुम बच्चे सदा हरशित रह सकते हो कौन सा निश्ची होना चाहिए सबसे पहला निश्ची चाहिए कि हम किसके बने है बाप का बनने में कोई बेद शाष्ट राजी पुस्तक पनने की दर्कार नहीं है दूसरा निश्ची चाहिए हमारा कुल सबसे सिष्ट देवता कुल है इसी स्मृति से सारच चक्र याद आ जाएगा बाप और चक्र किस्मिती में रहने वाले सदा हर्शीत रहेंगे तब आज बहुत प्यारा सा गीत याद किये है किसी ने अपना बना के मुझे को मुस्कुराना सिखा दिया अंधेरे घर में चिराग जैसे रोशनी वो जला दिया किसी ने अपना बना के मुझे को मुस्कुराना सिखा दिया बागते तुम बच्चों को तो पहले पहले खुशी होती है हम किसके बने हैं है न तो बागते ऐसे नहीं कहेंगे कि गुरू के बने है बनना होता है बाप का शरी छोड़के भी फिर बाप का बनना होता है यहां भी बाप का बनना है बेद शास्त्रवादी किसी की दरकार नहीं है बच्चा पैदा हुआ तो बाप समझते हैं मेरे मिलकित का यह मालिक है संबन की बात है तुम बच्चे भी जानते हो हम बस तम में पहले तो बाप समझते हैं फिर मिलकित का यह मालिक है बबगती यह संबन की बात है पहले हम आत्मा है पीछी हमारा शरीर मिलता है तुमको शरीर तो है अब तुमको बेहत का बाप मिला है बाप केते हैं मेरे को याद करने से तुम नर से नारण, नारी से श्रीलक्षम बन जाते हो कितनी सहेज बात है विशाल गुद्धी होना चाहिए और तो कुछ नहीं समझते हैं सिर्फ अपने कुल की बाद ही बतलाते हैं कि कैसे चोरासी की चक्र में आते हैं बाकि बेद शाष्ट वादी पढ़ने से भी तुमको छुडाते हैं बाप को ही याद करते रहना है यह अभी बुद्धी में है कि सुष्टी चक्र कैसे फिरता है उसके आदी मध्यांत को जानने से ही तुम उंचे ते उंच बनते हो अभी यह नाटक पूरा होता है अब आपस बाबा के पास जाते हैं फिर नई दुनिया में आएंगे हमारा बाबा नई दुनिया का रचेता है उसको हम मालिक बनते हैं आपको भी तरीका बतलाते हैं कि बेहत का बाब से सदा सुख का वर्सा तुम को कैसे मिलेगा जब हम दुसरों को ग्यान समझाते हैं कि धरती पर भगवान आ गए तो उनको यह समझा कैसे तुम भी मेहनत करोगी तो पुरुशार्ट करोगी तो तो मैं भी यह सुरग की बादशाही मिलेगा मैं आतमा खाती हूँ मैं आतमा चलती हूँ यह बड़ी अच्छी प्रक्टिस है बाबा पुरुशार्ट की बाद बता रहे है कि अभ्यास करना है मैं आतमा खा रही हूँ मैं आतमा जा रही हूँ मैं आत्मा कपड़ा पहन रही हूँ तो यह अभ्यास से देह अभिमान तूट जाएगा देही अभिमानी को लोकिक समंदी याद आएंगे और देही अभिमानी को पारलोकिक बाप को ही याद करेंगे उड़ते बेटते चलते फिरते यह बुद्धी में रखना है कि मैं एक आत्मा हूँ बाप की मत पर चलना है शिबाबा मत बै रहें अपने को आत्मा समझो मैनद करनी है सुर्ग के भाती तो बनेंगे परंतु थोड़े में खुश नहीं हो जाओ भल सुर्ग में तो जाएंगे परंतु पके मातले बनो मातले उनको कह जाता है जो बाप ददा को याद करते दूसरा को याद पढ़ता तो सोदले हो जाते है तो बावा कितना प्यार से याद करना चाहिए बगते दुख की गली से निकाल बावा ने टिवेट पर ख़ड़ किया है दुखदाम की गली से तो तुम जन जमनांतर पास करते आए अब बुद्धी कहती है मुक्ती जीवन मुक्ती में जाए मुक्ती धाम में तो सदेव के लिए बैठना नहीं है कहा जाना है सुखदाम में जाना है ऐसे नहीं हम पाट से छुट जाए आए ही नहीं पाट से छुटना नहीं हो सकता ड्रामा नुसर आएंगे जरूर तो फिर मच्छ सदर से मरेंगे इतना दुख देखा है तो फिर इतना सुख भी देखना चाहिए ड्रामा नुसर आएंगे जरूर तो फिर अब पुरिशार्त करना है अभी तुम टिविट पर खड़े हो और वो है शांतिदाम वो है सुखदाम अब जज करो कहां जाना है तो बागा कहते हैं कुमारियों के लिए तो बहुत सहज है क्योंकि सेड़ी नहीं जड़ी है छोटे पन में पढ़ना अच्छा होता है क्योंकि बुद्धिया अच्छी होती है कोई की याद नहीं रहती है तुम सब कुमारिया हो तुमें और कुछ करना नहीं है सिर्फ पढ़ाई में लग जाओ बस बेड़ा पार है यह बाते बेहत का बाप ही समझाते है फिर हमको सुरक का मालिक बनाते है चित्र भी है हमको ऐसा करना है बाप कहते हैं इस पढ़ाई से तुम सो देवता बनेंगे अभी अख्यल पूरा होना है मनिश्य घोर अंधियारे में पड़े है अब तुम सोजरे में हो तो आज की मुरली से बाबा की बातों को लेके जिसे बाबा केते हैं बाप आए हैं नरक्वा बिनाश कर स्वरक की स्थापना करने हम आपको भी राई देते हैं स्रीश स्रीश से मिली हुई स्रीमत हम आपको भी देते हैं बाप केते हैं मुझे याद करो तो स्वरक का मालिक बनेंगे तो इन सब बातों को सोचते हुए जीवन में धारण करने की बाते हैं सर्विस का सोक रखना है मतलब ज्यान सुनाने का कि धरती पर भगवान आये है बीमारी में भी बाप की याद में रहना अगर बीमारी तब ये ठीक नहीं है तब ही बाबा को याद करना है बाबा केते ही दूसरों को भी याद दिलाना है मुख से ज्यान दान करते रहना है पक्का मातले बनना है अर्थाती एक बाप की ही याद में रहना है सवेरे सवेरे उठ बीचार सागर मन्थन करना है दूसरा कोई भी याद ना आए तो आज बावा से बरदान लेना है अपनी शुब और शक्तिशाली भावनाओं दोरा विश्व परिवर्तन करने वाले विश्व कल्यान कारी भावव आप बच्चों के मन में सदा एही शुब भावना है कि सर्व का कल्यान हो हर आत्मा अनेक जनम सुखी हो जाए प्राप्तियों से संपन हो जाए आपकी शुब और शक्तिशाली भावना का फल विश्व की आत्माओं को परिवर्तन कर रहा है कितनी बड़ी बात है आगे चल प्रकृति सहित परिवर्तन हो जाएगा क्योंकि आप संगर में विश्व रिष्ट आत्माओं को ड्रामा अनुस्सार प्रतिक्ष फल प्राप्त होने का वरदान है इसलिए जो भी आत्माओं आपके संबन संपर्ग में आती है वो उसी समय शांतिवास नहीं के फल की अनुभुति करती है तो आज बावा से स्लोगान ले लेना है जो दिन भर अभ्यास करना है तो हर करम में सफलता प्राप्ति हो तिरिकाल दर्श्टी तीनो कालों का तो आज के मुर्ली का उनसर हम सोमान लेंगे मै विश्व कल्यान कारी सदाःत कारी आत्मा मुर्ली को और गहरी रिती से चिंतन करते है निरंतर बाबा की याद मेरे ना है कि सर्वे शक्तिवान बाबा सदा मेरे साथ है मेरे मस्तक की उपर एक फुट की दूरी पर 24 गंटे चमक रहे हैं उनकी किरेने पड़ रहे है चलते फिरते उड़ते फिरते अनभव करना है कि बाबा सदा मेरे साथ ही साथ है मुस्कुरात रहे है आगे बढ़त रहे है पुरुशार्द करते रहे है खुश रहे है स्वस्त रहे है मस्त रहे ओम शांती ओम शांती ओम शांती